हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज गुरुवार है तो आज हम बेसन की कढ़ी बनाएँगे। तो आज हम बेसन और पनीर की कढ़ी बनाएँगे और बिना लहसुन प्याज की बनाएँगे। तो मैंने 250 ग्राम बेसन ले लिया है और 200 ग्राम करीब पनीर ले लिया है। तो इन दोनों की हम कढ़ी बनाएँगे और इन, इसकी कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक बार आप लोग ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए हम बनाते हैं बेसन और पनीर की कढ़ी। तो पहले हम पनीर को कद्दूकस में घिस लेंगे और ये आराम से घिस जाती है। और आप चाहे तो हाथ से मैश कर लीजिए, लेकिन हम कद्दूकस में घिस ले रहे हैं। और कद्दूकस में हम घिसने से पहले इसमें मैंने कद्दूकस में थोड़ा सा तेल लगा दिया था ताकि ये चिपकेगी नहीं पनीर। और ये मैंने कद्दूकस कर लिया है देखिए थोड़ा सा। और इसी तरह हम सारी पनीर को घिस लेंगे। तो ये मैंने सारी पनीर को कद्दूकस में घिस लिया है। और अब हम इसकी पकौड़ी बनाएँगे। तो इसके लिए पहले एक कटोरा ले लिया मैंने और उसमें कद्दूकस की हुई सारी पनीर को डाल दे रहे हैं। मैंने पनीर को कटोरे में डाल दिया है। अब इसमें हम बेसन मिलाएँगे। तो बेसन हम दो चम्मच और एक तीन चम्मच ले रहे हैं। तो जितनी पकौड़ी बनाना हो उसी हिसाब से आप बेसन लीजिए। और अब बेसन और पनीर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें अब हम नमक डाल दे रहे हैं। तो नमक स्वाद अनुसार डालिए। मैंने एक छोटा चम्मच डाल दिया है नमक। लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर मैंने आधा चम्मच डाला है क्योंकि हम कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तो मैंने दो कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है। और इसमें अब हम कुछ और मसाले डाल दे रहे हैं। तो इसमें हल्दी पाउडर डाल दिए मैंने आधा चम्मच। थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और आधा चम्मच जीरा डाल दे रहे हैं। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें अब हम खाने वाला सोडा डालेंगे। तो खाने वाला सोडा एक पिंच डालेंगे, यानी एक चुटकी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी पकौड़ी बहुत ही सॉफ्ट बनेगी और जितना ज़रूरत होगी उतना ही पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी इकट्ठा डालेंगे तो गीली हो जाएगी, तो हमारी पकौड़ी नहीं बन पाएगी। तो इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और मिक्स करते जा रहे हैं ताकि हमारी पकौड़ियाँ अच्छे से बन सकें। अब इसको हम हाथ से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले और पानी अच्छे से मिक्स हो जाएं और हमारी पकौड़ी अच्छे से बन सके। तो हम हाथ में बना रहे हैं कि पकौड़ी जैसा बन जाएगा, ये गोल गोल बन जा रहा है, जिसका मतलब ये बेसन और पनीर का जो मैंने डो तैयार किया है बन गया है। अब इसके हम गोल गोल पकौड़ी बना लेंगे। आप थोड़ा सा चाहे गीला करके डायरेक्ट कढ़ाई में डाल के बना सकते हैं। तो मैंने ऐसे बनाया है ताकि हम गोल गोल बना सकें हाथ से। फिर उसको छानेंगे और इसमें मैंने हरा धनिया डाल दिया है कटा हुआ और उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। इसको हम हाथ से गोल गोल बनाएंगे और फिर हम इसको फ्राई करेंगे।
तो आपको जैसा पसंद हो उस तरह पकौड़ी बनाइए, चाहे आप डायरेक्ट थोड़ा और गीला करके डायरेक्ट कढ़ाई में डाल के पक बना लीजिए और चाहे आप गोल गोल बना के फिर फ्राई करिए, जैसी आपको पसंद हो। तो हम हम गोल गोल पकौड़ी बना रहे हैं। तो, तो ये मैंने सारी पकौड़ियाँ बना ली हैं और अब इसको हम फ्राई करेंगे। तक हम पकौड़ियाँ बना रहे थे, मैंने गैस पे तेल कढ़ाई में डालकर रख दिया था, तो तेल गरम हो गया है और अब हम इन पकौड़ियों को डाल के फ्राई कर लेंगे। एक बार में कढ़ाई में दस बारह पकौड़ी आई है तो मैंने डाल दिया है पकौड़ी को और इसको हम थोड़ा सा पकने के बाद ही पलटेंगे, नहीं तो टूट जाएगी क्योंकि इसमें पनीर पड़ा हुआ है। तो ये थोड़ा सा पक गई थी और मैंने इसको पलट दिया है और इसी तरह हम उलट पलट के सारी पकौड़ी को फ्राई कर लेंगे। तो एक बैच की पकौड़ी पक गई है, इसको अब हम निकाल ले रहे हैं। तो इसी तरह हम दोबारा भी पकौड़ी कढ़ाई में डाल के पका लेंगे। और मैंने दोबारा भी कढ़ाई में पकौड़ी डाल दी है, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गई है, दो तीन ज़्यादा थी तो मैंने इकट्ठा डाल दिया है। और इन पकौड़ियों को थोड़ी देर बाद हम पलटेंगे। तो पहले बैच को जैसे मैंने पकौड़ियाँ पकाई थी, थोड़ी देर बाद पलट के उलट पलट के फिर इनको हम गोल्डन ब्राउन कलर होने तक पका लेंगे। तो थोड़ी देर हो गई है, तो ये ये देखिए एक साइड पक गई है, तो इसको हम पलट देंगे और सारी पकौड़ियों को पलट के दूसरी साइड भी पका लेंगे। तो इसको हम गोल्डन ब्राउन कलर होने तक पकाएंगे और फिर हम निकाल लेंगे। इस बैच की भी पकौड़ियाँ पक गई हैं, तो इसको हम निकाल ले रहे हैं। और ये देखने में कितनी अच्छी लग रही है, गोल गोल एक साइज़ की मैंने बनाई है। मैंने सारी पकौड़ियों को तल लिया है, तो इतनी पकौड़ी बन के तैयार हुई हैं। तो अब इसको हम साइड में रख दे रहे हैं और अब हम कढ़ी की ग्रेवी बनाएंगे। तो कढ़ी की ग्रेवी बनाने के लिए मैंने एक बाउल में तीन छोटे चम्मच बेसन ले लिए हैं। अगर आपको ज़्यादा बनाना तो ज़्यादा बेसन ले लीजिए, तो लेकिन हम थोड़ा ही बना रहे हैं तो तीन चम्मच लिए हैं, वो छोटे चम्मच से। अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एकदम पतला घोल तैयार कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएगी, यानी गुलटियाँ बन जाती हैं, तो फिर कढ़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एकदम पतला सा घोल तैयार कर लेंगे। और मैंने बेसन को अच्छे से घोल लिया है। और जो बेसन की कढ़ी बनाते हैं तो बेसन थोड़ा कम ही लेते हैं, क्योंकि पकने के बाद बेसन गाढ़ा होता है, तो इसलिए मैंने तीन चम्मच लिया है। अब इसमें हम दही डालेंगे, तो एक बाउल मैंने दही ले लिया है, तो हम बेसन वाले घोल में दही को डाल के अच्छे से फेंट लेंगे। और चाहे आप पहले ही दही फेंट के तब डालिए, लेकिन हम बेसन में डाल के ही फेंट ले रहे हैं दही को, और अच्छे से खूब फेंट लेंगे ताकि मट्ठे जैसा हो जाएगा, तो हमारी कढ़ी अच्छी बनेगी। तो ये मैंने अच्छे से दही को फेंट लिया और ये देखिए दही और बेसन अच्छे से फेंट गए हैं। तो।
अब हम कढ़ी की ग्रेवी में तड़का लगाएँगे।
मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, इसमें मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया है और इसमें अब हम कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने एक छोटा चम्मच राई डाल दिया है, आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और जब राई और जीरा अच्छे से तड़कने लगेगा तब इसमें हम करी पत्ती डालेंगे। तो मैंने तीन चार करी पत्ती डाल दिया और कटी हुई हरी मिर्च डाल दे रहे हैं। आपको लाल मिर्च डालना तो लाल मिर्च डाल दीजिए, लेकिन हम कटी हुई हरी मिर्च डाल दें तो मैंने दो हरी मिर्च काट के डाल दी है। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो और मिर्च डाल सकते हैं। तो बस मिर्च पक गई है। इसमें अब हम दो खटाई डाल देंगे। तो ये आम की खटाई है फ्रेंड, गर्मियों में हम लोग बना के रख लेते हैं और फिर साल भर इसको इस्तेमाल करते हैं, खाते हैं। तो इसको हम अच्छे से मसाले डाल के तैयार कर लेते हैं। तो मैंने दो खटाई डाल दी है। इससे हमारी कढ़ी खट्टी होती आती है अच्छे से और इसमें दही थोड़ा खट्टी कम हो रही है तो इससे हम खटाई डाल दे रहे हैं और इसमें हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और आधा चम्मच मैंने गरम मसाला डाल दिया है। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को पका लेंगे। और अगर आपको लहसुन प्याज डालना है तो आप लहसुन प्याज भी डाल दीजिए, लेकिन हम बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं तो बस इन मसालों को पका लेंगे।
जब मसाले पक जाएँगे तो ये तेल छोड़ देंगे। तो ये मसाले पक गए हैं और मसाले ने तेल छोड़ दिया है।
अब इसमें हम दही और बेसन का घोल डाल दे रहे हैं। तो दही बेसन का घोल डाल के और हम इसको लगातार चलाएँगे, नहीं तो दही फट जाएगी, फिर कढ़ी देखने में अच्छी नहीं लगेगी। और इसमें मैंने आधा गिलास पानी डाल दिया है। अभी मुझे गाढ़ा लग रहा था तो मैंने एक गिलास पानी और डाल दिया, क्योंकि बेसन पकने के बाद गाढ़ा हो जाता है। तो मैंने डेढ़ गिलास पानी और डाल दिया है और इसको हम लगातार चला रहे हैं। और ये कढ़ी उबलने लगी है तो इसमें अब हम नमक डाल दे रहे हैं। आप नमक अपने स्वाद अनुसार डालिए। तो मैंने नमक डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम कढ़ी को ढक के पाँच मिनट के लिए पकाएँगे और पाँच मिनट बाद फिर चेक करेंगे। तो मैंने कढ़ी को ढक दिया है और फिर पाँच मिनट हो गया है फ्रेंड तो हम चेक करते हैं हमारी कढ़ी पक गई होगी। और ये देखिए हमारी कढ़ी पक गई है और कढ़ी पकी है कि नहीं, इसकी ये पहचान है कि ये देखिए कढ़ी कढ़ाई में साइड साइड से हल्का सा सूख गई है और गाढ़ी भी हो गई है। तो जितना पतला आपको चाहिए उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। तो मुझे इतना ही चाहिए, अभी रखने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो ये हमारी कढ़ी पक गई है। अब इसमें हम जो पकौड़ी बनाए थे उसमें डाल दे रहे हैं कढ़ी में।
तो सावधानी से डालेंगे ताकि कढ़ी उछल के ऊपर ना आ जाए। तो मैंने सारी पकौड़ियों को डाल दिया है और फिर इसको अच्छे से मिक्स करके और फिर एक मिनट के लिए ढक देंगे। तो ये कढ़ी हमारी पक गई है और ये पकौड़ियाँ अच्छे से फूल भी गई हैं और हम गैस बंद कर देंगे। बस इसको अब हम खाने के लिए एक बाउल में सर्व करेंगे। तो मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दी है और ये मेरी कढ़ी बन के तैयार। और इसके साथ खाने के लिए अभी हम चावल बनाएँगे। तो आपको दिखाते हैं, ये इतनी पतली कढ़ी है। अभी ये रखने के बाद थोड़ा और गाढ़ी हो जाएगी और कितना अच्छा कलर आया है।
फ्रेंड, एक बार आप पनीर की पकौड़ी वाली कढ़ी ज़रूर बनाइए। मुझे यकीन है कि सबको बहुत पसंद आएगा। अब हम इसको खाने के लिए एक छोटी कढ़ाई में सर्व कर दे रहे हैं। मैंने एक छोटी कढ़ाई में कढ़ी को सर्व कर दिया खाने के लिए और इसकी पकौड़ी बहुत सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम ऊपर से कटी हुई हरी धनिया पत्ती डाल देंगे ताकि देखने में कढ़ी अच्छी लगे। और इसमें हम ऊपर से एक चम्मच देसी घी डाल के फिर खाने के लिए सर्व करेंगे। और ये मैंने चावल बनाया है तो चावल एकदम सादा चावल बनाया है। नया चावल है तो इस बार की फ़सल का धान का चावल है तो इस इसलिए नया चावल कहते हैं। तो इसके साथ कढ़ी बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने चावल बना लिया है और ये कढ़ी। और आप लोग एक बार इस तरह पनीर की पकौड़ी वाली कढ़ी बनाइए और खाइए और घर में सभी खिलाइए और मुझे कमेंट बताइए आप लोगों को कैसा लगा। Thank you.